हाई गाईज इस टूटरिल में हम लोग इन्हांस्ट फोर्लूप विथ 2D एरे देखेंगे यानि कि टू-डिमेंशनल एरे में हम लोग किस देखेंगे से इन्हांस्ट फोर्लूप का यूज करते हैं यहां मैंने लिखा हुआ है एक 2D एरे का विल्डियू मैंने दिया हुआ इसमें की तीन रोज हैं और टू कॉलम्स हैं ठीक है फोर्लूप मैंने यूज किया है इन्ट आई और यहां आप देते हैं एक स्क्वायर ब्रेकेट कॉलम नम ठीक है इसके अंदर एक और फोर्लूप करते हैं यहां आप लेखते हैं इंट जे कॉलम्स और यहां आपने जो लिख्खा हुआ है उसको आप यहां लिखते हैं ठीक है और इसको प्रोग्राम में देखते हैं यह पूराना तरीका है हमारा प्रिंट करने का जिसमें आप int i equal 0 इसमें raw का length i++ फिर इसके अंदर एक और फोर लूप यानि एक एने अस्टर फोर लूप यूज़ कर रहे हैं j00 sorry j equal 0 j less than column का number यह भी column का size j plus plus और इसके अंदर आप प्रिंट करते हैं इससे भी आपको output आपको मिलेगा इसको जब आप run करते हैं तो इससे भी आपका output आपको मिल जाता है ठीक है बड़ हमारे पास एक enhanced for loop है जिससे कि आप इसको और easy way में कर सकते हैं तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं हम लोग फोर लूप यूज करते हैं फोर लूप में आपको लिखना है int i column यह जब आप लिखते हैं तो यह क्या करता है कि नाम एक 2d array ठीक है यह क्या करता है और यह क्या है अब इसके अंदर एक और for loop हम लोग यूज करेंगे और यहां हम लोग लिखेंगे यहां यहां लोग लिखेंगे इसके अंदर हम लोग लिखेंगे system.out.println यहां लिखते है j और यहां हमें देना चाहिए प्लास प्लास और थ्वार सा इस पेस और यहां यहां एक नेवलार यहां इस आफारमेट कर रहा हूं ठीक है output वैसे भी मिल जाएगा इसको फारम फिलता है मैट्रिक्स के फारम में हमें हमें दिखाएदें ब थो न क्या होता यह पूर पूर फॉर लू of समझ है ठोसे पहले मैं ने आपको बताए कि यह वंडी एरे तो यह क्या करता कि पूरे एक रॉख आया को स्क gosh we will हमने इसके अंदर एक फॉर लुक हर य है उसमें कि j i लिक्खा हुआए आरे में दिखा हुआए हकी हमने ऐसा कुछ लिख सब्दांब यह क्या करता है कि j की खुत और कि इसके अंदर का ऐंडर की sleutทำ सरक करता था धै Imperial के幹 यहाynn gos इसको scan करता है इसके पास क्या है इसके पास set by set है ये एक set है ये एक set है और ये एक set है तो ये इसी तरीके से ये जह हो इसके अंदर जाता है और एक-एक element को scan करता है और हमें प्रिंट करके दिखाता है ठीक है इसको भी अगर आप रन करते हैं I hope कि यह समझ में आगया होगा यह क्या पूरा प्रोसेस हो रहा है अगर नहीं ताप कमेंट कितरों मुझे पूछ सकते हैं इसमें ज्यादा कुछ critical चीज़ें हैं नहीं कुछ difficult है नहीं इसको रन करते हैं और देखते हैं और रन किया मैंने आपका output हुआ ही दिखाए दे रहा है वह से इस तरीके से आप enhanced forlip का 2D array में यूज़ कर सके हैं थैंक्स पॉर वाचिंग दिस वीडियो